Hello and welcome to Movie Dairy, मैं हूं सुखेंदु। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे आज की फिल्मी दुनिया की कुछ इंटरेस्टिंग updates के बारे में। वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनने वाला है, इसलिए एंड तक इस वीडियो के अंदर जरूर बने रहिए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दीजिए। अगर आप इंस्टाग्राम या फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो कर दीजिए दिन भर सिनेमा वर्ल्ड से जुड़े रहने के लिए। तो फिर ज़्यादा देर न करते हुए आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले तो बात करेंगे सबसे बड़ी खबर को लेकर। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ नितेश तिवारी की अपकमिंग मूवी रामायणा से। रामायणा मूवी का जो है बहुत जल्दी इसका अनाउंसमेंट किया जाएगा। जी हाँ, एक डेट सामने निकल कर आ रहा है और आपको तो पता ही है कि इस फिल्म के अंदर हम रणबीर कपूर को देख पाएंगे और साई पल्लवी को देख पाएंगे और यश को देख पाएंगे रावण की भूमिका में। साथ ही साथ और भी कई सारे एक्टर्स हैं, सनी देओल को देख पाएंगे हनुमान जी के भूमिका में, फिर लारा दत्ता को देख पाएंगे। तो इस फिल्म का जो है अनाउंसमेंट जल्दी किया जाएगा। एक डेट निकलकर सामने आ रहा है कि अप्रैल में, इसी साल की अप्रैल में जब रामनवमी आएगी, to be very specific seventeen April 2024 को इस फिल्म का जो अनाउंसमेंट है वो ऑफिशियली कर दिया जाएगा। देखते हैं आगे चल के क्या होता है। अगला अपडेट है Ranveer Singh की अपकमिंग मूवी को लेकर। Ranveer Singh की बहुत सारी मूवीज का लाइनअप सामने आ चुका है दोस्तों, आपको पता ही है। वो डॉन थ्री करने वाले हैं, फिर शक्तिमान करने वाले हैं। तो एक साथ ही साथ एक और फिल्म की नाम सामने आ गई है, डायरेक्टर Aditya Dhar. जी हाँ, कुछ दिन पहले जो फिल्म आई थी आर्टिकल 370, उसका जो प्रोड्यूसर है, मतलब उड़ी फिल्म का जो डायरेक्टर है Aditya Dhar, उनकी नेक्स्ट फिल्म के अंदर हम Ranveer Singh को देख पाएंगे। अगर लाइनअप के बारे में बता दूं तो आपको पता ही है कि डॉन थ्री वो करने वाले हैं, फिर आ, करने वाले हैं शक्तिमान। लेकिन डॉन थ्री से पहले वो एक और फिल्म करने वाला था जिसका नाम था बैजू बावरा, वो भी वो भी संजय लीला भंसाली के साथ। लेकिन ये जो फिल्म है ये अभी पोस्टपोन्ड हो चुका है। तो समर 2024 इसी इसी जो स्लॉट में इसी स्लॉट में वो ये Aditya Dhar की फिल्म को शूट करने वाले हैं। इसके बाद वो डॉन थ्री का शूट करेंगे, फिर उसके बाद शक्तिमान का शूट होगा। फिल्म का टाइटल या अभी तक डिटेल कुछ भी अनवील नहीं किया गया है। अब इस फिल्म के अंदर Ranveer Singh का जो कैरेक्टर है वो एक larger than life heroic character होने वाला है। फिल्म जो है एक out and out action thriller film होने जा रही है। देखते हैं आगे चल के क्या होता है। अगर अगले अपडेट की बात करूं तो ये कोई अपडेट नहीं है, ये एक बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट कलेक्शन है। फिल्म का नाम है Laapataa Ladies, directed by Kiran Rao और फिल्म को प्रोड्यूस किया है आमिर खान। ये जो फिल्म है ये एक बहुत ही अच्छा फिल्म है। हमारे चैनल पे इसका रिव्यू भी है, अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर देखिए। रिव्यू को छोड़ ही दीजिए, बस फिल्म को एंजॉय कीजिए। ये फिल्म बहुत ही अच्छी एक फिल्म है। फिल्म जो है बॉक्स ऑफिस पे कमाल कर रही है। इसका जो ओपनिंग था बहुत ही स्लो था, लेकिन धीरे धीरे तीन दिन के बाद इस फिल्म ने एक अच्छा पकड़ ले लिया है। अब इस फिल्म का जो बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट्स है उसके बारे में बात करेंगे। फिल्म को जो है फ्राइडे को मिला है कलेक्शन 1.02 करोड़ का, सैटरडे को मिला है 1.40 करोड़ का, संडे को मिला है 1.70 करोड़ का कलेक्शन। टोटल जो है 4.12 करोड़ का कलेक्शन देखने को मिला है। आगे चल के ये जो कलेक्शन है ये बढ़ सकता है क्योंकि फिल्म का वर्ड ऑफ माउथ अच्छा है, फिल्म का रिव्यू भी अच्छा है। लेकिन एक प्रॉब्लम जरूर है, इस फिल्म को जो है सिलेक्टेड सिटीज में ही रिलीज किया गया है, मतलब टायर टू टायर थ्री सिटीज में ज़्यादा इसको रिलीज नहीं किया गया है। हो सकता है कि आगे चल के मेकर्स जो हैं इस डिसीजन को रिवाइज करें और टायर टू टायर थ्री सिटीज़ में भी इस फिल्म को रिलीज करे। अगर ऐसा करे तो फिर इस, इस फिल्म का जो कलेक्शन है वो और भी उभर कर सामने आ सकता है। अगला अपडेट है अजय देवगन की मच अवेटेड मूवी मैदान, जो कि करीब साढ़े तीन साल से पोस्टपोन होता आ रहा है। मतलब हद हो गया है इसका। फाइनली जो है इसका कुछ दिन पहले एक रिलीज डेट अनाउंसमेंट कर दिया गया था, ईद 2024 पे रिलीज किया जाएगा। अक्षय कुमार की फिल्म, अक्षय कुमार टाइगर श्रॉफ की फिल्म बड़े मियां छोटे मियां के साथ क्लैश करने वाला है। अब इस फिल्म का जो है एक ट्रेलर का न्यूज सामने आ रहा है। इस फिल्म का जो ट्रेलर है वो सेवेंथ मार्च एक इवेंट के जरिए ड्रॉप किया जाएगा और साथ ही साथ एट्थ मार्च अजय देवगन की एक फिल्म आ रही है जिसका नाम है शैतान, उस फिल्म के साथ भी इसका जो ट्रेलर है वो अटैच रह सकता है। देखते हैं आगे चल के क्या होता है, इस फिल्म का ट्रेलर आता है या नहीं और किए गए वादों पर इस फिल्म को रिलीज किया जाता है या नहीं। तो यही था आज का अपडेट। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर दीजिए। थैंक यू, जय सिनेमा।